Alhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, auzu billahi minash shaitanir rajim, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Sura 25, statute book, verse number 63। Trait of the righteous, यानी कि जो नेक लोग होते हैं उनकी क्या खासियत होती है। The worshipper of the most gracious are those who tread the earth gently and when the ignorant speak to them they only utter peace. यानी कि वो लोग जो चलते तो भी घमंड और इससे नहीं चलते, लेकिन नरमाइश के साथ में चलते और किसी के साथ भी व्यवहार करते हैं तो जेंटली करते हैं, ना कि घमंड और गुस्से से। यानी अच्छी चीज़ से उससे बात करते हैं कोई भी हो। और जब कोई बेवकूफ़ी वाली बात करता है या कोई मूर्खता वाली बात करता है तो उसके साथ में वो झगड़ा नहीं करते या उसके साथ में कोई डिस्कस नहीं करते, शांत रहते हो या पीस कहते हो और वहाँ से चले जाते हैं। यानी फिजूल की बात में वो लोग इंटरेस्ट नहीं करते और अपना वक्त को बर्बाद नहीं करते। In the privacy of the night they meditate on their Lord and fall prostrate. वल्लज़ीना यबयतूना लिरब्बिहिम सुज्जदुन व क़ियाम। क़ियाम यानी कि सज्जा सुजदो करके नीचे Allah को सजदा करते हैं नात और रात को Allah को मेडिटेट करते हैं, उसके याद करते हैं। And they say our Lord spare us the agony of hell, its retribution is horrendous. और दुआ करते हैं Allah से कि हमें जहन्नम के आग से बचा ले जो बहुत ही भयानक है और भयंकर है वो। It's a worst abode and worst destiny. और सबसे बड़ी बुरी जगह है रहने की और सबसे बुरी डेस्टिनी है। When they give they are neither extravagant nor stingy. और जब भी वो देते हैं तो इतना ज़्यादा भी नहीं देते और इतना कम भी नहीं देते, पर they give in moderation. Allah को हर एक चीज़ क्या पसंद है, मॉडरेट में करे, वो ज़्यादा भी नहीं और कम भी नहीं, इतना कंजूस भी नहीं होते कि करोड़ों रुपये और सिर्फ एक हज़ार रुपये दिए और करोड़ों रुपये और पूरे नब्बे करोड़ नब्बे लाख दे दिए, ऐसा भी नहीं Allah कहते। Allah कहते उसको मॉडरेशन के साथ में यूज़ करो कि जिससे तुम, Allah ने अक्ल सलीम दिए कि तुम ऐसा भी मत करो कि फिर तुम्हें किसी और का मोहताज होना पड़े। They never implore beside God any other god. ये सब देखो जो ट्रीट बताई है राइटियस की, 62 से जो चालू, 63 से चालू किया था तो अभी 68 में they never implore beside God any other god nor do they kill anyone for God has made life sacred except in the course of justice nor do they commit adultery those who commit these offences will have to pay. यानी Allah क्या बोलते हैं कि Allah के सिवा किसी और की इबादत नहीं करते, किसी और को खाम खा नहीं मारते, क्योंकि Allah ने जो लाइफ है वो सेक्रेट पाक बनाई है। यानी किसी को मारना बहुत बुरी चीज़ है। इतनी बे कितनी काबिलियत से Allah ने इंसान को बनाया हुआ है, तो तुम किसी और को ऐसे ही मार दो बिना कोई वजह के तो वो बहुत बुरी चीज़ है। यानी एक इंसान को मारना यानी सारे इंसान को मारने के बराबर Allah ने गुनाह ठहरवाया। quran में लिखा है अगर एक इंसान को बचा लो तो जैसे तुमने पूरे ह्यूमैनिटी को बचा लिया। और वो कोई बुरा काम एडल्टरी नहीं करते, और ऐसे गुनाह जो करते हैं तो उसको उसका मुआवजा पे करना पड़ेगा, यानी कि उसके गुनाह की सज़ा उसको मिलेगी।
Exempted are those who repent, believe and lead a righteous life. लेकिन ये गुनाह, ये retribution is double for them on the day of resurrection, they abide in therein humiliated. यानी कि जो लोग इसके बाद ईमान लाने के बाद में गुनाह करते तो उसके लिए जो Allah ने कहा है कि जो बदला रिट्रीब्यूशन होगा वो क्या होगा, डबल होगा, क्योंकि वो ईमान लाने के बाद में गुमराह किए, गुनाह किए। And they abide therein humiliated, और वो हमें वहाँ पे रहेंगे ह्यूमिलिएट रह के। ह्यूमिलिएट यानी कि अगर कोई चीज़ को तुम पकड़ के उसको अंदर डाल दो या किसी को ह्यूमिलेट कर दो, या जो सबके सामने यहाँ पे ला जाके कोई अगर मुझे जेल में पकड़ के ले जाए पुलिस, तो वो क्या करता है, ह्यूमिलेट हो जाता है ना। या अगर मान लो कपड़ा पे निकाल के किसी को घुमाए पूरा, तो कैसा ह्यूमिलिएशन होगा उसको। तो ये जो ह्यूमिलिएशन है वो इससे भी बुरा है, it's some far more worst humiliation. अगर बोले कि चलो कपड़ा निकाल के तुमको स्कूल में भेजे, क्या होगा तुम्हारा हाल? This I am giving example. So this humiliation the आखिरत में उससे भी भयंकर है। इससे दुनिया के ह्यूमिलिएशन से ये करोड़ों अब्जों गुना ज़्यादा है, तो समझ लो कि कैसा ह्यूमिलिएशन होगा। Exempted are those who repent, believe and lead a righteous life. लेकिन इसमें से Allah उसको बचा लेगा जिसने माफ़ी मांगी, बिलीव किया और अच्छी सी ज़िंदगी बसर की। God transform their sins into credits. Allah उसके गुनाह को अच्छी चीज़ से बदल देगा। वकान अल्लाह गफूर रहीम, Allah है माफ़ करने वाला और रहमान है। Those who repent and lead a righteous life, यानी वमाना ताबा आवामिलु सालिहान, ताबा यानी तौबा करते और अपने अमल को अच्छे अमल करते, सालिहीन अमल। फ़इन्नहुमा यतूबु इलल्लाहि माताबा, God redeems them and complete redemption. Allah जो रिडीम करता है उसका जो बदला होता है वो कंप्लीट होता है, यानी Allah उसको हमेशा के लिए माफ़ कर देता है। Additional traits for the righteous, they do not bear false witness, when they encounter vain talk ignore it. यानी कि वो गलत गवाही नहीं देते, यानी कि अगर उसको बताया जाए कि तुमने इसको क्या देखा तो तुम गलत नहीं गवाही दोगे, सही गवाही दोगे, जो तुमने देखा होगा वही तुम बोलोगे, या तुमको जो तुमने तुमने जो सुना होगा तुम गलत नहीं बोलोगे, हालांकि वो तुम्हारा कोई अपना क्यों ना हो। When they encounter vain talk, यानी कि जब वो बुरी बात और बेफु-, बेफ-, बेफुजली बात को करते सुनते तो उसको इग्नोर करते। They reminded of the Lord revelation, they never react to them as if they were deaf and blind. वो Allah की रिविलेशन यानी जो Allah ने उसको रिवील किया है, quran है, तो उसको हमेशा याद रखते, उसको जिक्र करते, उसको याद रखते, और कोई भी चीज़ में वो अंधे और बहरे की तरह रिएक्ट नहीं करते, यानी कि कोई भी चीज़ हो तो उसको समझते, सोचते और उसको गौर करते, हालांकि आंख बंद करके कोई भी चीज़ को बिलीव नहीं करते। कोई भी अगर कोई भी कोई बोल दे कुछ भी तो, तो उसमें तुरंत ऐसे रिएक्ट नहीं करते अंधे बहरे की तरह।
And they say our Lord let our spouse and children be a source of joy for us and keep us in a forefront of the righteous. वो दुआ करते हैं Allah से कि हमारे बच्चों को और सबको हमारे लिए खुशी का वो बना और हमको सबसे अच्छे इंसान में सबसे आगे रख। वजा आला लिल मुत्तकीन इमामन, यानी कि मुत्तकी में भी हमको सबसे अव्वल दर्जे में रख। These are the one who attain paradise in return of their steadfastness. उलाइका युजज़ौनल गुरफाता बिमा सबरा, यानी कि उनके सब्र के लिए Allah ने उसको जन्नत में दाखिल किया। They are receive therein the joyous greetings and peace, यानी कि वहाँ पे उसको ग्रीटिंग्स यानी कि उसको वेलकम किया जाएगा और उसको सुकून मिलेगा वहाँ पे। Eternally they abide therein, what a beautiful destiny, what a beautiful abode. वो हमेशा के लिए खालिदीन फ़ीहा वहाँ पे रहेंगे। खालिदीन यानी उसको दाखिल किया जाएगा हमेशा लिए, हमेशा के लिए। हसनतो मुस्तकर्रन व मुकाम, मुकाम यानी कि वो तुम्हारा मुकाम हो गया हमेशा के लिए वहाँ पे रहने का, और बहुत ही हुसनत यानी कि बहुत ही ब्यूटीफुल मुकाम है वो रहने का। Say you attain value at my Lord only through your worship, यानी कि तुम Allah से सिर्फ अपनी इबादत के जरिए से ही तुम हासिल कर सकते हो। But if you disbelieve you incur inevitable consequences, यानी कि Allah के साथ में अगर तुम्हें कोई वैल्यू पानी है तो तुम उसकी इबादत से ही कर सकते हो, बाकी कोई और रास्ता नहीं है, उसको याद करके जिक्र करके नमाज पढ़ के। पर तुमने अगर डिसबिलीव किया तो तुम्हारा जो कंसिक्वेंस होगा वो बहुत ही इनएविटेबल होगा, यानी उसको कोई तोड़ नहीं सकता वो कंसिक्वेंस को, यानी कि वो होने का ही है अगर तुमने ये Allah की इबादत नहीं की और Allah को नाराज़ किया तो। तो बिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नल्लाह इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Sura 26, the poets, Ash-Shura, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। In the name of God most gracious most merciful. ता सीन मीम, यानी कि ये जो तीन वर्स ये उसका जो मल्टीपल है वो nineteen से होता है। जिस तिलका आयतुल किताबुल मुबीन, यानी कि Allah ने इसमें ये भी बताया कि these are the proof of the clarifying the scripture. जो rashad khalifa ने आके ये तीनों का मीनिंग बताया था कि ये जो तीन है वो भी nineteen के मल्टीपल में ये पूरी सूरा में आते हैं, लेकिन ये दूसरी वर्स में इसका क्लियरली मीनिंग है, लेकिन इतने सालों तक कोई इसका मीनिंग नहीं बता पाया था। लेकिन जब Allah मुकर्रर करता है उसी वक्त में उसका मीनिंग रिवील करता है, यानी कि तिलका आयातुल किताबुल मुबीन, मुबीन यानी ये किताब जो है उसका आयात यानी कि एक प्रूफ है ये जो ये ऊपर हमने पढ़ा ना, ऐसा कोई जगह पे नहीं लिखते Allah. जैसे मोस्टली ये जा रहे जो लेटर आते हैं ना उसी के बाद में ये आयात में लिखा होता है।
लेकिन फिर भी कोई समझ नहीं पाया था अभी तक कि ये मैथमेटिकली कॉम्बिनेशन के साथ में, क्योंकि इतनी बड़ी चीज़ Allah जो चाहता है है तो सिंपल, लेकिन उसको रिविलेशन जो Allah quran में nineteen के बारे में भी लिखा है, अल्लाह तीसत असरा, और वो सूरा का नाम भी यही है अल मुदस्सिर, यानी कि उस सूरा का नाम क्या है, छुपा हुआ, hidden secret. तो भी किसी को नहीं मालूम पड़ा कि उन्नीस का मिरेकल है वो। तो इतनी सारी चीज़ें वो भी वो 1974 में ही डिस्कवर हुआ, rashad khalifa ने किया। तो 74 सूरा में nineteen का डिस्क्रिप्शन आता है ना, तो वो सब मुकर्रर होता है, वो वक्त के साथ में Allah जब चाहता है उसी को उसी वक्त में रिवील करता है। You may blame yourself that they are not believers, यानी कि तुम अपने आप को कोसते हो कि ये लोग क्यों बिलीव नहीं करते, यानी कोई हमारे रिलेटिव्स है, यानी हमारे दादा दादी है, या कोई हमारे आ, ये है अपने क्या राजूला में हम बोलते हैं कि क्यों लोग बिलीवर नहीं करते, तो वो हम ब्लेम करते हैं अपने आप को कि ये क्यों बिलीव नहीं करते। If we will we can send them, we can send from the sky a sign that forces their necks to bow, यानी कि अगर Allah चाहे तो आकाश से ऐसी निशानी भेजे कि उनका जो गला है ना वो खुद ब खुद झुक जाए Allah के सामने। यानी Allah ये बता रहा है कि Allah अगर चाहता किसी को ईमान लाने के लिए तो Allah के लिए बहुत आसान था, तो तुम ऐसा क्यों जोर जबरी बल जबरी से किसी के ऊपर ये सोचते हो कि ईमान लेके आ जाए, ये हमारा काम नहीं। अगर Allah खुद नहीं चाहता तो तुम कौन होते हो ऐसा फोर्स करने वाले। ये Allah बता रहा है, क्या कह रहा है, ये क्लियर साइन है। देखो Allah की कहने की वजह कितनी ब्यूटीफुल है। पहले उसने बताया कि तुम अपने आप को क्यों कोसते हो, यानी कोसते हो इसका मतलब कि तुम फोर्स कर रहे हो ना किसी के ऊपर कि ये बिलीवर हो जाए। लेकिन Allah कहता है कि Allah अगर चाहे तो एक पल में सबके गले गर्दन है ना झुक जाए, क्योंकि Allah के हाथ में है, तो कोई भी डिसबिलीवर नहीं हो जाएगा। तो Allah खुद नहीं चाहते किसी को फोर्सफुली करने के लिए। तो Quran mathematical code, when, whenever a reminder from the most gracious comes to them that is a new, they turn away in aversion. यानी कि ये देखो अभी quran का मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शन है कि ये Allah, ये देखो तासीन मीम आया, फिर प्रूफ आया, फिर ये प्रूफ के बाद भी लोग बिलीव नहीं करते ना, तो हम अपने आप को कोसते हैं कि यार इतना सारा मैथमेटिकल मिरेकल डिस्कवर होने के बाद भी लोग नहीं बिलीव करते। तो Allah ने इसका जवाब भी दिया तुरंत कि Allah जिसको नहीं चा-, चाहता है तो Allah सबको बिलीवर बना देता, सबके गर्दन झुक जाती Allah के सामने। सो यानी कि Allah जो फ्रॉम the Allah की रहमत की वजह से ये रिमाइंडर तुमको मिला है, ये जो ये तासीन मीम का जो डिस्क्रिप्शन आया ना, दैट इज अ न्यू, तो ये क्या बोलते हैं, ये तो बहुत नया है, और वो भाग जाते क्योंकि वो सच को देख के क्या होता है, अगर वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते तो क्या करते, वहां से मुंह फोड़ के मुंह मोड़ के चले जाते, उनको एक्सेप्ट नहीं करते, वो मुंह मोड़ लेते उसमें और बाद में डिस्कस नहीं करते। या उन मेरे देखो मेरे जो कॉलेज में थे ना मुसलमान, उनको मेरे आ, उसका नाम सोहेल था, जिसने मुझे फर्स्ट ईमान के बारे में बताया था, नीचे मैं डिस्कस कर रहा था ना, तब वो आया था रात को, अभी भी मुझे वो याद है वो दिन। उसके बाद में मैंने quran पढ़ना चालू किया और समझना चालू किया, तो वो ट्रेडिशनल मुस्लिम था, और वो बहुत ईमान वाला था, but he was a Tablighi, but he was a very intelligent and that guy is a very deep believer. लेकिन धीरे धीरे उस, उस, उसको बहुत खुशी हुई कि यार मैं एक वो बिलीव किया। और उसके टाइम में उसका बर्थडे था, उसी टाइम में मैंने उसको वो मैसेज दिया, और वो भी मैं AHMEDABAD में था, फिर मैं उसे नहीं मिला था। फिर मैं बिलीवर quran को समझने लगा था, वो उसको नहीं मालूम था कि मैंने quran को एक्सेप्ट कर लिया और उसको समझने लगा। हालांकि मैं तो वहाँ पे इस्लाम का डिस्कस करने गया था, वो अगेंस्ट डिस्कशन करने के लिए गया था, लेकिन उसी टाइम में वो रात को वहाँ पे आया अचानक और उसने ईमान के बारे में बात की, तो मैंने उसकी बात सुनी और फिर मैंने उसी टाइम से quran पढ़ना चालू किया। फिर तो वो वहाँ से चला गया। फिर वो मुझे भावनगर में ही मिला, वो भी दुकान के पास में सामने, सोचो तुम। तो अब उसको मालूम पड़ा तो उस, उसको बहुत सरप्राइज हुआ, ओ my God, वो बहुत खुश हो गया। उसने बोला आज मेरा बर्थडे है और तूने मुझे इतना अच्छा न्यूज़ दिया कि तूने मेरी वो बात सुन के ये बिलीव किया कि तू, उसने मुझे वो बताया कि शायद ऐसा हो सकता है कि आगे जाके तेरी बात से लाखों लोग और ईमान लाएंगे, ये मुझे ऐसा फीलिंग हो रहा है। वो बहुत Allah को इबादत करने वाला था, अच्छा इंसान था। लेकिन तुम सुनो कि जब उसके बाद में मैं जब धीरे धीरे nineteen miracle स्टडी किया और डीप में गया, क्योंकि मेरे माइंड में कोई ये नहीं था, ओपन माइंड था मेरा, क्योंकि मैं कोई भी चीज को ओपनली स्टडी करता था। तो इसका मतलब क्या था कि जब मैंने उसको बताया कि ये गलत जो तुम भी कर रहे हो ना उसमें गलत है, तो उसको वो चीज़ अच्छी नहीं लगी। तो उसने मेरे साथ क्या किया, जो कांटेक्ट था ना वो कम कर दिया। हालांकि वो बाद में पेरिस भी गया था, फ्रांस भी गया था, आज प्रोफेसर है यहाँ पे। फिर मैंने एक बार और कांटेक्ट करने के लिए ट्राई किया तो उसने मेरा फ़ोन उठाया, फिर मुझे कभी रिप्लाई नहीं किया। मैंने उसको बोला मेरा नंबर है, यानी कि वो मेरे से भाग रहा था। कि क्यों भाग रहा था कि ये इंसान अगर वो जाएगा तो इसके पास प्रूफ है तो ये मुझे भी समझा देगा। तो उसको डर लगने लगा कि ये मुझे, उसको मालूम था कि कुछ है वो सच है इसमें, लेकिन वो उसको एक्सेप्ट करना, उसको मैंने बताया कि ये rashad khalifa है, उसका मैंने quran भी दिया उसको कि उसने उसकी तरफ से मुझे मिला था सच, तो फिर मैंने भी चाहा कि ये भी सच जो कर रहा है वो गलत, थोड़ा जो गलत कर रहा है वो पूरा वो सही रास्ते पे आ जाए। तो उसने quran भी लिया, सब भी पढ़ा, उसने मैथमेटिकल भी पढ़ा, rashad khalifa का भी उसने पढ़ा। वो मेरा सीनियर था, he was a very intelligent guy. लेकिन बाद में क्या किया, उसने मुझसे कांटेक्ट करना छोड़ दिया, कभी भी मुझसे कांटेक्ट वो सामने से उसने मुझे नहीं किया। पहले कर रहा था, अभी बाद में उसने पूरा कट ऑफ कर दिया मुझे। तो इसका मतलब क्या हो गया कि वो लोग जब तुम उसको रिमाइंडर करते हो तो ये आयत मेरे सामने आती है कि वो तो टर्न अवे कर जाते हैं और तुमसे पीठ मोड़ के पीठ दिखा के भाग जाते हैं। यानी हालांकि उसने मुझे समझाया तो मैंने quran समझा ना, जब उसने बताया ईमान के बारे में तो मैंने ओपनली उसको एक्सेप्ट किया कि भाई तुम जो बात कर रहे हो सही है। तो उसकी तरह से मैंने अपनी पूरा कौम में से मैं बाहर आ गया। उसको सब मालूम है, वो मेरे घर पे भी आया था और उसने सब देखा कि तुम्हारे मम्मी फादर मदर फादर क्या कर रहे हैं। मम्मी पापा को भी मालूम है कि वो घर पे आया था सोहेल।
Because he was the first guy and I was appreciated him. लेकिन उसने उसके बाद में पीठ मेर लिया, मैंने पीठ नहीं फेरी, मैंने तो उसके बाद में भी उसको कांटेक्ट किया, उसके टच में रहा, आज भी उसका ईमेल है, आज भी मेरा नंबर है फिर, लेकिन फिर मैंने उसको कभी कांटेक्ट नहीं किया। बोला अभी कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ये आयत जब मैंने पढ़ी तो उसका मतलब है कि ये लोग मुंह फोड़ लेते, पीठ फेर लेते, अपनी पीठ दिखा देते, तो ये उसकी निशानी है। तो Allah किसी और से तुमको ईमान भी देता है लेकिन उसको भी ईमान नहीं देता वो चीज़ का। Since they disbelieved they have incurred a consequence of their heedlessness. हालांकि उसने डिसबिलीव किया तो Allah ने उसकी कंसिक्वेंस लिए क्या किया, उसको हीडलेसनेस, यानी कि उसने क्या किया, हीडलेस, यानी कि उतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया उसको, यानी बोलते हैं ना कि छोड़ दिया उसको, यानी कि कोई चीज़ अगर तुम दस बार उसको बोलो तुम ध्यान नहीं देते तो उसको क्या बोलते, बेध्यानपना। तुम जानते बूझते हुए भी तुम उससे बेध्यान हो जाते हो कि मुझे नहीं देखना, मुझे नहीं पढ़ना, नहीं देखना उस चीज़ को। तो वो हीडलेसनेस कंसिक्वेंस Allah ने उसको क्यों दिया, क्योंकि उन्हें डिसबिलीव किया इसकी वजह से। हमको Allah की एक ही बात, वो भी Allah की बहुत इबादत करने वाला था, तो मैंने भी उसको वही कहा था, लेकिन उसको वो माइंड में उसने एक्सेप्ट करने से उसको रोक दिया, डिसबिलीव कर दिया। Have they not seen the earth and how the kind of beautiful plants we have grown therein? यानी तुम नहीं देखते कि अर्थ को Allah ने कितने ब्यूटीफुल प्लांट्स और कितनी सब चीज़ों को Allah ने उसमें बनाया। This should be the sufficient proof for them, but most of them are not believers. ये सारी चीज़ें तुम देख के तुमको नहीं, ये सब Allah की निशानी है। क्या बताया Allah ने, इन्ना फी जालिका लायातिन, लायात यानी आयात, यानी कि एक निशानी प्रूफ है। फिर भी अक्सर मोमिन नहीं बनते। Allah क्या बताते, वमा काना अक्सरहुम मुमिनून। इतने चीजें देखने के बाद भी मोस्ट ऑफ बिलीवर नहीं बनते। वमा काना यानी इनकार करते, वमा काना। Most assuredly your Lord is the Almighty, most merciful. व इन्ना रब्बका लहुवल अजीजुर रहीम। अजीज यानी ऑलमाइटी, सब चीजों का कंट्रोल करने वाला, और रहीम है। अकीमुस्सलात।